1, 2, 3, Come on! G.S. News आई करते हैं खबरे फटाफट की सुरुवाद बियार की कुछ प्रमुख खबरों के साथ। बिहार में मिले कोरोना के 1137 नए मरीज, राज में पॉजेटीव मरीजों का संख्या पहुंचा 1,69,526। 16,422 कोरोना के एक्टी मरीज हैं। अच्छी खबर प्रधान मंत्री नरेंद मोदी 18 को नव निर्मित सरायगर आसन सोल कुपाहा रेलखंड का करेंगे उदगाटन। प्रधान मंत्री नरेंद मोदी 18 सितंबर को नव निर्मित सरायगर आसन पूर कुपाहा कोसी ब्रीज रेलखंड का विदवत उदगाटन करेंगे साहरसा से आसन पूर कुपाहा तक डेमू पेसंजर ट्रेंड चलाने को लेकर सर गर्मी तेज हो गई है महासेतू पर ट्रेंड दोडने से कोसी ब अब मितलांचल की दूरी काफे घट जाएगी रविवार को ट्रायल के लिए साहरसा से डेमू ट्रेंड सुपॉल पहुँची थे बिहार के दो बाल बेग्यानिक को प्रतिभा पुरुषकार 25 सितंबर को होंगे रास्ट पती के हाथों से सम्मानित किलकारी के बच्चे अपनी प्रतिभा से हर बार लोगों को चौकाते हैं इस बार दो बाल बेग्यानिक को सम्मानित क्या जाएगा बताते चलें कि राष्टी अस्तर पर बिहार का नाम दो बाल विग्यानिक ने किया है अबजीत कुमार और अरपित कुमार को CSIR Innovation Award for School Children मिलने जा रहा है भागलपुर के सांसद अजय मंडल का सोसल मेडिया पर फरजी अकॉंट बनाकर डाल रहे अनर्गल पोस्ट पुलीस ने उनके दो अकॉंट को बंध करा दिया है जबकि दो अकॉंट अब भी चल रहा है आगलपुर के खलीफाब आग में ready-made कपड़े की दुकानों में लगी आग खलीफाब आग चोंग के पास रभीबार की रात ready-made कपड़े के दो दुकानों में आग लगई कोटवाली पुलीस मौके पर पहुंची और fire brigade इस टेशन को सूचना दी जिसके बाद आग पर काबू पाया गया हलांकी तब तक दुकान में रखे सभी कपड़े जल चुके थे आग बुझाने में 4500 लीटर की दो दमकल गाडियां लगाई गई थी इस दोरण अपरातवरी की स्तिती बनी रही अगनी समन पदाधिकारी ने बताय के सौट सर्कित के क झारन आग लगी थी नितीष के मंपरी का बयान सजायपत लालु जी के समक्ष डंडवत हो गए ज्यारखंड के सिएम हीमन सोरं बिहार सरकार के सुचनाय एवं जनसंपर्क मंपरी निरच कुमार ने आरूप लगाया है कि ज्यारखंड के मुख्य मंतरी हेमन सोरें परशाद के समक्ष डंडवत हो गए हैं, भ्रम जाल फैला रहे हैं कि कोरोना की संक्रमन दर बढ़ रही है जब कि उनकी सरकार द्वारा जारी आकड़े गवाह है कि जारखंड में रिकवरी रेट रिरंतर सुधर रहा है जो की सनिवार को 73.48 प्रतिसत रहा स्कूल खोलें को लेकर केंदर सरकार ने जारी की गाइडलाइज जानिये कब से खुलेगा स्कूल। इसकूल फीस मफी के लिए सडक पर उतरे स्वजन भागलपूर हजडिया रोड को किया जाम इसकूल फीस मापी की मां को लेकर सुमवार को अभिवाबत सडक पर उतर गए पटना से कोरोना को लेकर बड़ी राहत की खबर वाटसेप ग्रूप पर जांस से इलास तक की जबाब देहीत है राज में कोरोना नियंतरन जरूर है परन्तो इसका खौफ लोगों के दिलों की धड़कन बढ़ा रहा है राजदानी वासियों ने अब इसे जंग के लिए समू सक्ती का गठन शुरू किया है जिससे अपातकाल में अस्पताल पहुचने से पहले संकरमित को पौरन रहत मिल सके कारियालायों के सहयोगी अपाट्मेंट के लोग दोस्त और इस्तेदार इसके लिए कोस और वाटसेप ग्रूप बना रहे है रगवन परसाद को दी गई विदाई तेजस्वी और सरकार के कई मंत्री हुए सामिल प्रकर समाजवादी नेता और आरजडी के राष्टी उपाध ध्यक्ष रहे रगवन परसाद सिंग को वैसाली इस्तित उनके पैत्रीक गाउं में अंतिम विदाई दी गई रगवन परसाद को अंतिम विदाई देने के लिए जंसलाया पुमर पड़ा पटना से बिहार सरकार के मंत्री निरज कुमार जे कुमार सिंग सहीत नेता प्रतिपक्ष तेजस्वी यादव आरजडी विधायक भोला यादव मलसी सुनिल कुमार सिंग सहीत राजद के कई नेता वैशाली पहुँचे समान जैसे आईरन पंखा कुलर फ्रीज वासिंग मसीन सहीत कई अन्य उपलब्द हैं संपर्क करे राकेश जैसवाल 7979-850079 75496-83888 उसा फरनीचर गांधी चौक कलासन रोट चौसा अब आपके सहर नवगच्या में पहली बार फ्लैक्स बैनर प्रिंट हाथो हाथ पाए फ्लैक्स प्रिंट, लाइट बोर्ड, रेडियम बोर्ड, नैम प्लेट, नमबर प्लेट, ग्रेनाईट मारवल पत्थर पर खुदाई के लिए संपर्क करें विनायकाच, गौशाला रोड, पुरानी गैस ओफिस के सामने नवगच्या, मोबाईल, बहत्तर पंचानबे, आट सो दी, साथ सो तेहत्तर, तैर, नवगच्या, बस एक फोन घुमाओ, घर पर समान पाओ, अब बजार जाकरी रासन खरिदने की क्या है जरूरत? जब ओए माठ हैं, आपके लिए तैयार, ओए माठ के मुबाईल एप या वेब साइट से खुल कर खड़ितारी और पाए होम डिलिवरी, घरिलो समान की डिलिवरी नवच्या अनुमंदल के किसी दिछेतर में, संपर्क करे 1340371787, 7325052437